हेलो बच्चों, देखो अगर एग्जाम में आपके ये MCQs में इस तरह का क्वेश्चन आ जाता है तो आप कैसे इसको सॉल्व करोगे। तो प्रॉपर्टीज अगर आपको माइंड में है तो आप डायरेक्ट आंसर आपको इसको पता चल जाएगा। तो I equal to five to five sine x plus cos x divide by three cos square x plus two है। इन चारों में से कौन सा ऑप्शन यहाँ पे राइट होगा, तो आप इनको चेंज करके सॉल्व करने की कोशिश करोगे। लेकिन हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी कि a to a f x d x अगर हमारे पास आ जाता है तो उसकी वैल्यू क्या होती है, जीरो। अगर हमारे पास इस तरह का क्वेश्चन आता है जिसमें दोनों लिमिट क्या होगी, सेम होगी, दोनों लिमिट सेम है, देखो यहाँ भी फाइव है यहाँ भी फाइव है, तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो इसका आंसर क्या आएगा आपका, जीरो। तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है।